नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका Hindi Knowledge show में। तो दोस्तों, वो कहावत तो हम सभी ने सुनी है कि खिसियानी बिल्ली खंबा नोचे। वही खिसियानी बिल्ली अब Canada बन चुका है, क्योंकि हफ्तों पहले इन्होंने भारत पर जो आरोप लगाए थे, पहली बात तो उसको लेकर आज तक, जी हाँ इतने दिन बीत चुके हैं, एक छोटा सा भी सबूत ये लोग नहीं दिखा पाए हैं। और ये इतने नालायक हैं कि जब पाकिस्तान या भारत के बीच में कुछ होता है ना, तो कम से कम पाकिस्तान झूठे या फिर फैब्रिकेट किए हुए सबूत दुनिया के सामने पेश कर देता है, जिससे कि उसे मुंह खोलने का मौका मिल जाता है। लेकिन ये पाकिस्तान से भी गए गुजरे हैं, क्योंकि ये भारत को असली सबूत देना तो दूर, झूठे सबूत भी नहीं दे पाए हैं। इतनी ज्यादा कम तैयारी थी इनकी भारत को बदनाम करने की। तो खैर, इनकी इसी नाकामी की वजह से प्राइम मिनिस्टर जस्टिन ट्रूडो महीनों से दुनिया के बड़े-बड़े राष्ट्राध्यक्षों के पास गए कि जी हमारी सुन लो, हमारी सुन लो, किसी ने नहीं सुनी, सबने भारत का पक्ष लिया। उसके बाद ये छोटे-छोटे देशों के पास गए, जैसे कि जॉर्डन, यूएई, इन देशों के पास गए कि जी हमारी सुन लो। सभी ने एक स्वर में बात कही कि चलो हम आपकी सुनेंगे, लेकिन एक सबूत तो दो, भारत के सामने कुछ रखो तो, कैसे हम भारत को कुछ कह दें जब तुम्हारे पास कुछ है ही नहीं। और यही कारण है कि Canada की सरकार अब इतना ज्यादा परेशान, इतना ज्यादा फ्रस्ट्रेट हो चुकी है कि इन्होंने भारत की सभ्यता पर निशाना बनाना शुरू कर दिया है, भारत के लोगों को सीधा टारगेट करना शुरू कर दिया है। कैसे? दरअसल हुआ यह है कि आज Canada में इस निज्जर केस को लेकर वहां की जो फॉरेन मिनिस्टर है उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस की। प्रेस कॉन्फ्रेंस में सबसे पहला सवाल Canada की मीडिया ने ही पूछा कि जी सबसे पहले आप ये बताइए, इतने दिन बीत चुके हैं, क्या आपने भारत के सामने कोई सबूत रखा है, किसी प्रकार का छोटा मोटा एविडेंस रखा है? तो इन्होंने बात घुमा दी और जवाब दिया ही नहीं। जवाब देंगे कैसे जब इनके पास कुछ है ही नहीं। उसके बाद इनसे पूछा गया कि भारत ने आपके करीबन 40 से ज्यादा डिप्लोमेट्स को निकाल फेंका है, तो इस पर इन्होंने यहां भी बात घुमा दी, कहा कि भारत ने हमारे डिप्लोमेट्स को नहीं निकाला है, हमने खुद अपने डिप्लोमेट्स कम किए हैं। इतना ही नहीं, इसके बाद इन्होंने अपनी जनता को शांत करने के लिए यह भी कह दिया कि डिप्लोमेट भगाने से भारत का ही नुकसान है, हमारा नुकसान नहीं है। नुकसान इसलिए क्योंकि बहुत सारे ऐसे भारतीय हैं जो Canada आने के लिए लाइन में लगे हुए थे, लेकिन डिप्लोमेट कम होने की वजह से अब वीजा प्रोसेस स्लो होगा, उनका टाइम बढ़ता चला जाएगा। लेकिन विदेश मंत्री साहिबा अपने लोगों को ये नहीं बता पाई कि इस वजह से Canada का भी भयानक नुकसान है, क्योंकि Canada हर साल भारतीय स्टूडेंट से अरबों डॉलर कमाता है और भारतीय स्टूडेंट के ना जाने की वजह से वहां पर सबसे पहला नुकसान होगा वहां की यूनिवर्सिटीज को, वहां की जो एजुकेशन इंडस्ट्री है उसे।
दूसरा नुकसान आम लोगों को भी होगा, क्योंकि वहाँ पर जब भारतीय स्टूडेंट जाते थे तो वहाँ पर जो छोटी छोटी लोकल शॉप्स होती थी, वहाँ पर पार्ट टाइम जॉब करते थे, जिससे कि दोनों का काम होता था। भारतीय बच्चों को पार्ट टाइम जॉब मिल जाती थी, थोड़े पैसे कमा लेते थे। दूसरी तरफ़ जो वहाँ पर छोटे छोटे बिज़नेस थे, लोकल शॉप थी, ग्रोसरी स्टोर थे, उन्हें बहुत ही कम सैलरी में बहुत ही अच्छे एम्प्लॉय मिल जाया करते थे, वो भी भारतीय। भारतीय मतलब जो आपकी दुकानों में चोरी नहीं करेंगे, दंगा नहीं करेंगे, क्राइम नहीं करेंगे और ईमानदारी से अपना काम करेंगे। अब वो भारतीय इन्हें नहीं मिलने वाले, तो यानी कि नुकसान इन्हें भी बम्पर है। वहीं आगे बात करें तो इन्होंने एक बड़ा आरोप भारतीय लोगों पर लगा दिया, जिसे देखकर मुझे बहुत दुख हुआ। दरअसल हुआ ये कि इन्होंने अपने लोगों के लिए एडवाइजरी जारी करी है कि आप भारत ट्रैवल मत करें। क्यों ना ट्रैवल करें कि आपके साथ भारत में हरेसमेंट हो सकता है, भारत के लोग आपके खिलाफ कुछ कर सकते हैं और गुस्सा निकाल सकते हैं, यानी कि आपके खिलाफ हिंसा कर सकते हैं। अब आप मुझे ये बताइए कि जब हमने पोखरण में परमाणु टेस्ट किया था, उस समय इन तमाम पश्चिमी देशों ने भारत पर कठोर प्रतिबंध लगाए थे और भारत और इन देशों की दुश्मनी खूब बढ़ गई थी। यहाँ तक कि भारत की आम जनता भी इन्हें खूब नापसंद करती थी। लेकिन उसके बावजूद अमेरिका से, यूरोपियन देशों से भारत में लोग घूमने आया करते थे। क्या एक भी बार किसी भी यूरोपियन को भारतीय लोगों ने टारगेट किया? नहीं। क्या किसी के खिलाफ हैरेसमेंट किया, उन्हें परेशान किया? बिल्कुल नहीं। उसके बाद भी डोकलाम हुआ चीन के साथ, गलवान हुआ, उसके बाद भी बहुत सारे चीनी नागरिक भारत में आते हैं घूमने के लिए, ऋषिकेश वगैरह जाते हैं मेडिटेशन के लिए, योगा के लिए। क्या आज तक आपने कोई खबर पढ़ी है कि किसी चीनी नागरिक को भारत में बेवजह टारगेट किया गया हो, हरेसमेंट किया गया हो? बिल्कुल नहीं, क्योंकि हमारा ये संस्कार है ही नहीं। हजारों सालों से हमारी संस्कृति हमारे लोगों ने नहीं छोड़ी है, जो कि कहती है अतिथि देवो भव। हम अतिथि का सम्मान करते हैं, उसके साथ गलत व्यवहार नहीं करते। जो मैक्स टू मैक्स भारतीय लोग कर सकते हैं, मैं आपको बता देता हूं, हाल ही में भारत पाकिस्तान का मैच हुआ, वहां पर पाकिस्तानी प्लेयर जब आउट होकर जा रहे थे तो हमारे लोगों ने वहां पर जय श्री राम के नारे लगा दिए। इसके अलावा किसी ने ना उन्हें गाली दी, ना किसी ने गलत शब्द कहा, बस जय श्री राम कहा। जबकि जब भारतीय खिलाड़ी जाया करते थे पाकिस्तान, तो हाल ही में एक पूर्व खिलाड़ी ने बताया है कि हमारे ऊपर कील, पत्थर, यहाँ तक कि मुक्के भी मारे जाते थे। जबकि हमारे लोग सभ्य लोग हैं, संस्कारी हैं, उन्हें पता है कि अतिथि का कैसा सम्मान करना है। ऐसे में Canada ने जो किया है ये बहुत ही दुखद है और भारत सरकार को इस पर सबसे स्ट्रिक्ट एक्शन लेना चाहिए तुरंत।